हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम लोग जावा सीख रहे हैं इन ब्लूजे, ठीक है ना। और आज के इस क्लास में हम लोग लूप समझने वाले हैं। ओके, देखिए यहाँ पे एक क्लास मैंने बना के रखा है और मेन फंक्शन जो है वो भी मैंने यहाँ लिख लिया है, ठीक है। अब इसके अंदर में मैं क्या करने वाला हूँ कि मैं एक लाइन ऑफ कोड पहले लिख रहा हूँ। देखिए तो मैं यहाँ पे सिंपल लिखता हूँ system dot out dot print L N और ब्रैकेट ओपन क्लोज, एंड इसके अंदर में मैं अपना नाम लिख रहा हूँ, माय नेम इज सचिन और इसके बाद में शर्मा। और उसके बाद अब मैं एक बार इसको कंपाइल कर देता हूँ और अगर आउटपुट मैं दिखाऊँ तो आप सबको पता होगा क्या, क्या आउटपुट आएगा, my name is Sachin Sharma ही आएगा, ठीक है। अब ये लाइन ऑफ कोड मैं चाहता हूँ कि मैं पांच बार इसको रिपीट करूँ, पांच बार क्या करूँ, रिपीट करूँ, ताकि पांच बार मेरा नाम डिस्प्ले हो आउटपुट में। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, मेरे को इसको पांच बार लिखना पड़ेगा। मतलब इसको मैं ऐसी कॉपी कर देता हूँ and then paste and then paste and then paste, ठीक है ना। और अगर दस बार मेरे को प्रिंट करवाना रहेगा तो फिर दस बार मेरे को ये लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर मैं चाहता हूँ कि भैया ऐसा कुछ उपाय हो जिसको हम लोग लिखे एक बार मगर दस बार वो मेरा कोड को एग्जीक्यूट कर दे, मतलब इसको हम लोग एक ही बार लिखेंगे, हम लोग इसको दस बार अगर प्रिंट करवाना तो दस बार नहीं लिखेंगे, वो क्या करेगा दस बार मेरा एक कोड को एग्जीक्यूट कर देगा, that means run कर देगा। तो उसके लिए हम लोग लूप यूज़ करते हैं। अब हम लोग कौन-कौन सा लूप देखेंगे, तो भैया तीन प्रकार का लूप होता है, तीनों देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं while loop से। देखिए सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, while loop देखेंगे। और एक बात, कोई भी लूप में आपको तीन चीज़ देखने को मिलेगा। अब वो तीन चीज़ क्या-क्या होता है, सबसे पहला होता है एक तो आपका स्टार्टिंग वैल्यू होगा, दूसरा क्या चीज़ होगा, तो दूसरा होगा भैया कंडीशन देना होगा जिस बेसिस पे हमारा लूप टिका हुआ होगा, और चौथा जो होगा, जो भी स्टार्टिंग वैल्यू जो है उसको या तो हम इंक्रीमेंट करवाएंगे, इंक्रीमेंट करवाएंगे या तो फिर उसको हम लोग डिक्रीमेंट करवाएंगे, ठीक है ना। डिक्रीमेंट करवाएंगे मतलब कि बढ़ाएंगे या तो घटाएंगे, या ऑल ओवर ऐसा समझ लीजिए कि उसको चेंज करवाएंगे। ये तीन चीज़ तो करवाना ही होगा, चाहे तीनों में से कोई भी लूप हम लोग यूज़ करें। तो इसको मैं ऐसे ही रहने देता हूँ। और यहाँ पे अभी while loop, तो जैसे मैंने आपको कहा अभी कि सबसे पहले तो एक स्टार्टिंग वैल्यू चाहिए, तो यहाँ पे मैं एक वेरिएबल ले ले रहा हूँ I equal to one.
ठीक है, तो ये हो गया मेरा लूप का starting value, S T A हो गया मेरा लूप का स्टार्टिंग वैल्यू, ठीक है। और ये आई के ऊपर में ही हमारा लूप जो है टिका होगा। उसके बाद अब मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ वाइल, और इसके अंदर में मैं दूंगा कंडीशन। तो यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ कि अगर आई का वैल्यू, अगर आई का वैल्यू जो है वो less than equal to five होता है, इसका मतलब क्या होगा कि आई का वैल्यू पाँच से कम होना चाहिए, पाँच से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और ऊपर में हम लोगों ने क्या किया कि आई का वैल्यू वन कर दिया, ठीक है। तो इस हिसाब से अभी जो लूप का कंडीशन है वो क्या है, ट्रू होगा, ठीक है। उसके बाद curly bracket open and close कर देंगे, जिसे हम लूप ऑफ the body कहेंगे। और उसके बाद ये जो स्टेटमेंट था इसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर दे रहा हूँ। और पेस्ट करने के बाद अब देखिए इसके अंदर में मैं लिख रहा हूँ i equal to i plus one. अब क्या होगा कि जितना बार ये लूप होगा उतना बार आई का वैल्यू जो है ना वो मेरा बढ़ जाएगा। जैसे y का, i का वैल्यू अभी वन है तो ये कंडीशन चेक होगा, ये ट्रू होगा तो मेरा लूप चलेगा, और मेरा ये लूप चलेगा तो i का वैल्यू i plus one हो जाएगा, मतलब वन प्लस वन टू हो जाएगा। और फिर से ये घूम के इस कंडीशन को फॉलो करेगा और फिर से कंडीशन चेक होगा तो अब टू जो रहेगा वो भी पाँच से छोटा होगा तो फिर से ये लूप चलेगा और आई का वैल्यू फिर बढ़ जाएगा, फिर से ये लूप चलेगा। और कब तक चलेगा, जब तक आई का वैल्यू सिक्स ना हो जाए। जैसे ही आई का वैल्यू सिक्स हो जाएगा हमारा लूप जो है वो स्टॉप हो जाएगा। और जब तक आई का वैल्यू सिक्स होगा तब तक पांच बार ये इसको प्रिंट करवा चुका होगा, पांच बार लूप हमारा चल चुका होगा, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा दूं, देखिए यहाँ पे हम लोग कंडीशन वाला पार्ट दे दिए, यहाँ पे कंडीशन वाला पार्ट दे दिया। मैंने आपसे कहा था कि कोई भी लूप में एक तो स्टार्टिंग वैल्यू होगा, उसके बाद एक कंडीशन होगा और एक इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट या फिर जो भी वैल्यू हम लोग लिए जिसके ऊपर में हमारा लूप टिका हुआ है उसका वैल्यू इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा। तो यहाँ पे देखिए हमारा वैल्यू जो है क्या हो रहा है, इंक्रीमेंट हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, मतलब चेंज हो रहा है, आप ऐसा भी समझ लीजिए। जरूरी नहीं कि इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट, वैल्यू चेंज होगा तभी ना लूप हमारा स्टॉप होगा। अगर ये कांस्टेंट रह जाएगा तो फिर लूप हमारा इनफिनाइट हो जाएगा, वो तो रुकेगा ही नहीं, है ना, या तो चलेगा नहीं या तो रुकेगा ही नहीं, ठीक है। तो अगर अभी मैं आपको आउटपुट दिखाऊं इसका, यहाँ कंपाइल करके और यहाँ पे मैं क्लिक करूँ और ओके में क्लिक करूँ तो देखिए पाँच बार ये मेरा नाम को प्रिंट कर रहा है। और इसी के साथ साथ एक चीज़ मैं आपको और दिखा दूं, ये जो आई का वैल्यू है इसको मैं समझा भी देता हूं। देखिए आई का वैल्यू, आई का वैल्यू स्टार्टिंग में वन था। अब यहाँ पे क्या हुआ कि कंडीशन चेक हुआ। अब यहाँ कंडीशन चेक हुआ तो क्या चेक हो रहा है, यहाँ पे चेक हो रहा है कि आई का वैल्यू जो है, तो आई का वैल्यू वन है, तो यहाँ पे चेक हो रहा है कि वन जो है वो आपका लेस देन फाइव है कि नहीं है, भैया है तो ये आपका ट्रू हो रहा है। ट्रू हो रहा है तो क्या हो रहा है, ये स्टेटमेंट प्रिंट कर रहा है इस चीज़ को, ठीक है। और फिर क्या कर रहा है यहाँ पे, यहाँ पे ये आपका बढ़ जा रहा है आई का value, i is equal to क्या हो जा रहा है, आई प्लस वन, मतलब वन प्लस वन मतलब कि आपका टू हो जा रहा है। और फिर ये कंडीशन यहाँ पे चेक हो रहा है, अब यहाँ पे टू है और उसके बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा, two is less than equal to five है कि नहीं है, ये यहाँ पे चेक हो रहा है। तो फिर कंडीशन क्या हो जा रहा है, ट्रू हो जा रहा है, तो फिर से ये लूप होगा, तो फिर से ये इसको प्रिंट कर दे रहा है। और उसके बाद में फिर यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, फिर आई का वैल्यू इंक्रीज हो जा रहा है, इंक्रीमेंट हो जा रहा है, तो यहाँ पे i is equal to i plus one, तो आई का वैल्यू टू था तो इसमें वन प्लस हो गया, तो अब आई का वैल्यू कितना हो गया, थ्री। फिर यहाँ पे गया ये और उसके बाद में फिर यहाँ पे ये कंडीशन चेक होगा कि थ्री जो है वो less than equal to five होता है कि नहीं, तो भैया होता है, तो ये ट्रू हो जा रहा है। तो फिर से क्या होगा, फिर से ये प्रिंट करेगा। उसके बाद में फिर यहाँ पे क्या हो रहा है, आई का वैल्यू फिर से चेंज हो जा रहा है, i is equal to i plus one, तो what is the value of i, three plus one, तो ये कितना हो गया, फोर हो गया। तो अब फिर से यहाँ जाएगा ये और फिर चेक होगा, अभी कितना है, four is less than equal to five, जी अभी फिर से ये कंडीशन ट्रू हो रहा है, मतलब फिर से हमारा लूप चलेगा, लूप चलेगा तो इस चीज़ को ये प्रिंट करेगा। और उसके बाद में फिर से यहाँ पे आई का वैल्यू क्या होगा, इंक्रीमेंट हो जाएगा, तो आई का वैल्यू कितना हो जाएगा, i is equal to four plus one हो जाएगा, फोर प्लस वन मतलब कि फाइव हो जाएगा। और फिर से यहाँ कंडीशन में जाके ये चेक करेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, five less than equal to five, ठीक है। तो अब यहाँ पे कंडीशन तो फिर से ये ट्रू हो रहा है ना कि फाइव जो है ना वो आपका पाँच से बराबर होता है, तो इस बेसिस में ये भी ट्रू हो रहा है, तो फिर से ये प्रिंट करेगा।
ठीक है, और उसके बाद में फिर से वैल्यू जो होगा यहाँ आई का वो आपका इंक्रीज हो जाएगा। अभी आई का वैल्यू कितना हो जाएगा, i is equal to five plus one हो जाएगा, मतलब कि ये सिक्स हो जाएगा। अब ये सिक्स हो जाएगा तो अब यहाँ पे जब ये जाएगा तो यहाँ क्या होगा, देखिए छः is less than equal to five, तो कंडीशन फॉल्स हो जाएगा और लूप जो है वो हमारा क्या हो जा रहा है, S T O P stop हो जा रहा है। तो I think आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए समझने के लिए। मैं इसको हटा रहा हूँ क्योंकि अब मैं दूसरा लूप में मैं मूव करने वाला हूँ, ठीक है ना, जो कि है हमारा do while loop. तो इसको मैं हटा रहा हूँ, ठीक है, इसको मैंने हटा दिया। अब do while loop में क्या होगा, ठीक है, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे हम लोग को डू लिखना होगा, उसके बाद में curly bracket open and close होगा और उसके बाद यहाँ पे हम लोग को लिखना होगा वाइल, और फिर यहाँ हम लोग कंडीशन देंगे। तो कंडीशन में वही दे रहा हूँ कि आई का value less than equal to five, ठीक है। तो देखिए इसमें और while loop में फ़र्क यही है कि अगर मेरा कंडीशन, अगर मेरा कंडीशन फॉल्स हो तो do loop क्या है कि एक बार तो चलेगा ही चलेगा, मगर while loop एक बार भी नहीं चलेगा। While loop एक बार भी नहीं चलेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, एक बार मैं आपको पीछे ले जाता हूँ, एक बार मैं आपको फिर से पीछे ले जाता हूँ। देखिए ये हमारा while loop था और अभी अगर मैं आई का स्टार्टिंग वैल्यू ही सिक्स कर दूँ, आई का वैल्यू क्या कर दिया मैंने, सिक्स कर दिया, और एक बार इसका आउटपुट को मैं यहाँ से पहले क्लीन कर देता हूँ, क्लियर कर देता हूँ, एंड then वापस से अगर मैं इसको रन करके दिखाऊं, यहाँ जाके इसको मैंने कंपाइल किया और फिर यहाँ वॉइड मेन में मैं गया और ओके किया, तो अभी मेरे को कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा है, इसलिए क्योंकि यहाँ पे ये लूप हमारा चलेगा ही नहीं। क्यों नहीं चलेगा भैया, ये तो शुरू होने से पहले ही ख़त्म हो गया, मतलब इसको रोक गया, स्टॉप हो गया, क्योंकि कंडीशन हमारा क्या था, कंडीशन हमारा फॉल्स हो गया था, लूप नहीं चला। मगर यही चीज़ क्या होता है, do while में क्या होता है, ये जो चीज़ है यहाँ से मैं काट दूँ, ये नीचे आ जाता है, यहाँ आ जाता है, मतलब जो कंडीशन है वो लास्ट में चेक होता है। सबसे पहले यहाँ पे डू लिखा हुआ रहता है, तो जो भी कोड होता है ना वो तो एटलीस्ट एक बार तो एग्जीक्यूट हो जाएगा, चाहे कंडीशन हमारा सही हो चाहे कंडीशन हमारा गलत हो, मतलब चाहे कंडीशन मैच हो, ट्रू हो चाहे ना हो। कैसे, अभी मैं को से, मैं आपको सेम यही चीज़ को जाता हूँ, यहाँ पे कंपाइल करता हूँ और मैं रन करके दिखाता हूँ आप लोगों को।
तो देखिए यहाँ पे my name is Sachin print हुआ ना, जबकि तभी नहीं हुआ था, ठीक है, तब नहीं हुआ था किसमें, while loop में, मगर यहाँ हुआ है। बाकी तो सेम है, अगर मैं यहाँ पे वन कर दूँ तो ये भी मेरे को पाँच बार प्रिंट करके देगा। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, अभी पाँच का जगह छः दिखेगा क्योंकि हम लोग आउटपुट स्क्रीन को क्लियर नहीं किए थे। देखिए छः दिख रहा है क्योंकि ये पहले वाला है, है ना। यहाँ से आप देखिए पाँच है कि नहीं है, है ना। तो while loop और do while में सिर्फ इतना ही फर्क होता है कि while loop में कंडीशन अगर फॉल्स होता है तो मेरा लूप स्टार्ट ही नहीं होगा। Do while में क्या है कि अगर कंडीशन फॉल्स भी हो तो एटलीस्ट एक बार तो मेरा अंदर का कोड जो है, ब्लॉक ऑफ कोड जो बॉडी में कोड लिखा होगा वो रन होगा, ठीक है। तो हम लोग लूप में फोर do while loop समझ गए, do while समझ गए। अब हम लोग बात करने वाले हैं for loop के बारे में, ठीक है ना। क्या के बारे में? For loop के बारे में। तो for loop के लिए मैं ये सारा चीज़ हटा देता हूँ, ये सारा चीज़ मैंने हटा दिया। और ये for loop में क्या होता है, ज़्यादातर for loop he use होता है क्योंकि हम लोग इसी में ही आई को इंसलाइज कर सकते हैं। मतलब आई का वैल्यू जो हम लोग बाहर दे रहे थे उसको मैं यहीं दे देता हूँ, i equal to one. Condition भी इसी में दे देता हूँ मैं ब्रैकेट में ही कि आई का value less than equal to होगा फाइव। और उसके बाद फिर यहाँ पे हम लोग बोलेंगे कि आई जो होगा वो आपका equal to I plus one होगा, मतलब जो इंक्रीमेंट करवाना है वो भी हम लोग करवा दिए। उसके बाद अब यहाँ पे जो भी आपको रन करवाना है वो कोड लिख दीजिए, वो पांच बार रन होगा। जैसे मैं उसी चीज़ को लिख देता हूँ, system dot out dot print L N bracket open close, और इसके अंदर में my name is Sachin, और उसके बाद इसको मैं कंपाइल करता हूँ। यहाँ पे भी देखिए पांच बार मेरा नाम ही प्रिंट होगा और ऐसा कुछ अलग से कोई काम होने वाला नहीं है, ठीक है। तो I hope कि आपको ये तीनों लूप समझ में आ गया होगा। अब देखिए अगर मैं बोलूँ आप लोगों की, आप लोगों को कि आपको लूप यूज़ करके वन से लेके टेन तक का नंबर प्रिंट करवाना है, कितना प्रिंट करवाना है, वन से लेके टेन तक का, तो तीनों लूप में मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है ना। तो अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, अभी हम लोग यहाँ पे प्रिंट करने वाले हैं नंबर कहाँ से कहाँ तक, वन से लेके वन से लेके टेन तक, है ना। और तीनों लूप में मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको While loop में दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा I N T I is equal to one, उसके बाद मैं यहाँ पे लिखूँगा वाइल ब्रैकेट और उसके बाद यहाँ कंडीशन होगा कि आई का value less than equal to अगर टेन होता है, और फिर कर्ली ब्रैकेट ओपन क्लोज, और इसके अंदर में मैं लिखूँगा S Y S Y S T E M system dot out dot P R I N T print L N bracket open close, और उसके अंदर में यहाँ पे मैं आई लिख दूंगा जो जिससे आई का वैल्यू मेरे को देखने को मिलेगा, और फिर यहाँ पे मैं आई प्लस प्लस कर दे रहा हूँ। अगर आप सोच रहे होंगे कि आई प्लस प्लस क्या होता है, तो it is similar to this, मतलब I is equal to I plus one जो लिखे थे हम लोग, ये वैसे ही काम करेगा। ओके, और अगर अभी मैं इसको रन करूँ, देखिए यहाँ जाता हूँ मैं, और उसके बाद इसको पहले आउटपुट को मैं यहाँ क्लियर कर देता हूँ, एंड then वापस यहाँ आते हैं, फिर राइट क्लिक करते हैं, वॉइड मेन में जाते हैं और ओके करते हैं। और फिर अगर हम लोग यहाँ आते हैं तो देखिए यहाँ पे वन से लेके टेन तक हम लोगों को नंबर देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो अब इसको मैं फिर से क्लियर कर देता हूँ और उसके बाद मैं आपको सेम चीज़ हम do loop में भी करके देखेंगे। तो do loop में क्या करना होगा, इसको यहाँ से कट करना होगा, यहाँ पे इसको पेस्ट करना होगा और यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, डू लिख देंगे बस। और अभी अगर मैं यहाँ जाऊँ, यहाँ पे एक मिनट, यहाँ पे हम लोग का सब ठीक है ना, हम्म, यहाँ कॉमा देना होगा ना, हाँ। और वापस से यहाँ जाएंगे, इसको हम लोग कंपाइल करेंगे एंड then यहाँ वॉइड मेन और फिर ओके, और फिर आउटपुट में अगर मैं लेके जाऊं तो देखिए यहाँ पे वन से लेके टेन तक नंबर प्रिंट हो रहा है। अब सेम चीज़ हम लोग किस में करने वाले हैं, for loop में। तो मैं यहाँ पे इसको क्लियर कर देता हूँ और फिर वापस यहाँ आ जाता हूँ और फिर यहाँ जाता हूँ एंड then ये सब को मैं यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ फोर ब्रैकेट और उसके बाद I N T I is equal to one and then फिर मैं यहाँ लिखता हूँ I less than equal to ten और फिर यहाँ पे मैं लिखता हूँ I plus plus bracket and then curly bracket open close और इसके अंदर में मैं लिख देता हूँ S Y S T E M system dot P R I N T print system dot out dot out dot P R I N T print L N bracket open close और इसके अंदर में हम लोग आई को प्रिंट करवा देंगे, बस आई लिख देंगे। और अभी अगर मैं आपको ले जाऊं यहाँ पे, कहाँ पे, यहाँ पे, और इसको यहाँ कंपाइल एंड then इसको फिर से रन करेंगे। देखिए हम लोगों को वन से लेके टेन तक फिर यहाँ पे नंबर देखने को मिलेगा।
ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग और भी बहुत सारा नंबर का प्रोग्राम, नंबर रिलेटेड जितना भी प्रोग्राम होता है उसके लिए ज़्यादातर हम लोगों को लूप यूज़ करना पड़ता है, चाहे वो आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर का प्रोग्राम हो, चाहे वो पैलिंड्रोम वाला प्रोग्राम हो, चाहे ये चेक करना है कि नंबर कितना डिजिट का है, या फिर नम मतलब अगर मैं बोलूँ आपको कि वन से लेके टेन तक का नंबर का सम करके दिखाइए, तो उसके लिए हम लोग को लूप बहुत अच्छा से आना बहुत ज़रूरी है। तो I hope कि इस वीडियो को देखने के बाद आप सबका जो भी कन्फ्यूज़न होगा लूप से रिलेटेड क्लियर हुआ होगा। अगर क्लियर हुआ हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, और अगर अभी भी अगर लूप से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट के माध्यम से मुझसे पूछिए, मैं फिर से आप लोगों को समझाने का प्रयास करूंगा, कोशिश करूंगा।